हितोपदेश की कहानियाँ। आज हम आपको सुनाएँगे नई कहानी, जिसका नाम है कुसंगियों का संग न करें। किसी जंगल में मदोत्कट नाम का एक शेर रहता था। उसके तीन सेवक थे, एक बांग, एक गीदड़ और एक कौवा। एक दिन वे तीनों जंगल में घूम रहे थे कि तभी उन्हें चित्रकर्ण नाम का एक ऊँट दिखाई दिया, जो बहुत हष्ट-पुष्ट था। तीनों ने पहले कभी ऊँट नहीं देखा था, इसलिए वे साहस जुटाकर उसके पास गए और बोले, भाई आप कौन हैं और इस जंगल में कैसे आए? यह सुनकर ऊँट बोला, मैं अपने साथियों से बिछड़कर रास्ता भूल गया हूँ और भटकता हुआ इस जंगल में आ पहुँचा हूँ। वे बोले, हम आपकी यथासंभव सहायता करेंगे, आप हमारे राजा शेर के पास चलें। तीनों की बात सुनकर ऊँट ने शेर के पास जाना स्वीकार कर लिया। शेर बोला, परदेसी की मदद करना हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है। तुम यहाँ निश्चिंत और अभय होकर निवास करो। कुछ दिनों तक सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा, मगर हर समय एक जैसा नहीं रहता। जंगल में पशुओं का ऐसा अभाव हुआ कि तीनों को शेर के लिए शिकार जुटाना मुश्किल हो गया। वे दूर दूर तक शिकार की खोज में जाते, मगर खाली हाथ लौट आते। इस प्रकार वे तीनों धूर्त और मदोत्कट शेर भूख से व्याकुल होने लगे। वे इस समस्या से बचने के लिए उपाय सोचने लगे कि राजा शेर चित्रकर्ण ऊँट को मार डाले ताकि भूखों मरने से बचा जा सके। यही सब सोचकर वे शेर के पास पहुँचे और दुखी अवस्था में बोले, महाराज, आज भी कोई शिकार नहीं मिला, ऐसा कब तक चलेगा? शेर ने पूछा। बांग बोला, महाराज, हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं मिल सका। इस पर कौवे ने कहा, महाराज, इस तरह तो हम बेमौत मारे जाएँगे। अब तो सिर्फ एक ही उपाय है। शेर की आँखों में चमक आई। वह बोला, क्या उपाय है? महाराज, क्यों ना ऊँट को मारकर हम उस हम लोग अपनी भूख शांत कर लें। गीदड़ बोला। यह सुनकर शेर नाराज हो गया और बोला, नहीं, उसका वध करना पाप कहलाएगा। महाराज, पाप पुण्य पाप पुण्य कुछ नहीं होता। धूर्त बाघ बोला, भूख प्यास में सब कुछ जायज है। शेर बोला, तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन उसे मारना। ठीक है महाराज, आप उसका वध मत कीजिए, लेकिन अगर वह स्वयं आपसे अपने शरीर का भक्षण करने को कहे तो इनकार मत करना। गीदड़ ने कहा, लेकिन ऐसा वह क्यों करेगा? शेर बोला, यह सब आप हम पर छोड़ दें। कौवे ने कहा। इस पर शेर कुछ नहीं बोला। फिर अपनी योजना अनुसार वे तीनों धूर्त ऊँट के पास पहुँचे और इधर उधर की चर्चा करने लगे, लेकिन शीघ्र ही वे वास्तविकता पर आ गए। कौवे ने कहा, आजकल बहुत प्रयास के बावजूद हम अपने शेर राजा के लिए कुछ शिकार की व्यवस्था नहीं कर पा रहे हैं। मुझसे उनकी दयनीय दशा नहीं देखी जाती। अतएव अपने राजा को बचाने के लिए मैं उन्हें अपना शरीर अर्पित कर दूँगा। इसी उद्देश्य से मैं उनके पास जा रहा हूँ। यह सुनकर गीदड़ और बांग ने अपनी चिंता जताई और बोले, चलो हम भी चलते हैं, तुम्हारे नन्हे शरीर से भला उनका पेट क्या भरेगा। यह कहकर बांग और गीदड़ भी कौए के साथ चल दिए। ऐसी स्थिति में ऊँट ने सोचा, अगर मैं इनके साथ नहीं जाऊँगा तो मेरी स्वामी भक्ति पर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। अतः चलो भाइयों, मैं भी चलता हूँ। यह सुनकर तीनों धूर्त मन ही मन मुस्कुरा उठे। शीघ्र ही वे चारों शेर के पास पहुँचे और प्रणाम करके चुपचाप बैठ गए। शेर ने मौन भंग करते हुए पूछा, कहो भाई, क्या समाचार है? एक साथ कैसे आना हुआ? इस पर कौए ने कहा, महाराज, शिकार के अभाव में आप बहुत कमज़ोर होते जा रहे हैं। मुझसे आपकी दशा देखी नहीं जाती। आप मेरा भक्षण करके अपनी भूख शांत कर लें। यह सुनकर शेर बोला, यह तुम क्या कह रहे हो? इससे अच्छा कि मैं मर जाऊँ, मैं ऐसा कदापि नहीं करूँगा। इस पर गीदड़ कौए को एक और हटाते हुए बोला, महाराज, यह कौवा तो आपके ग्रास के, एक ग्रास के भी बराबर नहीं है। इससे भला आपका क्या पेट भर पाएगा? इसलिए आप मुझे खाकर अपने अमूल्य प्राण बचा लीजिए। शेर बोला, भाइयों, ऐसा करके मैं पाप का भागी नहीं बनना चाहता। इसके बाद योजना अनुसार बाघ सामने आकर शेर से बोला, स्वामी, इन दोनों के शरीर से आपकी भूख नहीं मिटेगी। इसके लिए तो मुझे, मुझ जैसा प्राणी ही उपयुक्त रहेगा। अतः आप विलंब न करके मुझे खाकर पेट भर लीजिए। शेर ने प्रशंसा की दृष्टि से बांग को देखते हुए कहा, नहीं भाई, मैं यह नीच कार्य नहीं करूँगा। अब ऊँट की बारी थी। वह भी अपना शरीर शेर को समर्पित करने की बात कहे। वह देख चुका था, कौवे, गीदड़, बांग ने बारी बारी से स्वयं को प्रस्तुत किया, लेकिन शेर ने मना कर दिया। इसलिए जब वह स्वयं को प्रस्तुत करेगा तो शेर उसको नहीं खाएगा। यही सब सोचकर ऊँट बोला, महाराज, मेरा शरीर मेरे शरीर के आगे मेरे मित्रों के शरीर कुछ भी नहीं है। इससे अच्छा है कि आप मेरा मांस खाकर अपनी भूख शांत कर लें। इस पर शेर ने खिन्नता का अभिनय किया और भूख की ज्वाला को रोने रोते हुए ऊँट का वध कर दिया। फिर सबने उसका मांस खाकर अपनी भूख मिटाई। किसी ने सच ही कहा है कि धूर्तों की बातों में आकर सज्जन प्राणी की बुद्धि भी फिर जाती है। ऐसे में वे अपना अहित स्वयं कर बैठते हैं। जय श्री राधे।